Hello everyone, welcome to Scoreshala. आज हम देखने जा रहे हैं हमारा Civics का chapter gender religion and caste, और जो टॉपिक आज हम कवर करने जा रहे हैं वो है Politics in Caste. तो सर हम देखने जा रहे हैं Caste में Politics. तो चलो शुरू करते हैं Politics in Caste को। We have so far looked at what caste does to politics. तो अभी तक हमने ये देख लिया है कि सर जो Caste होती है वो Politics के साथ क्या करती है, but it does not mean that there is only a one way relation between caste and politics. तो सर ऐसा जरूरी नहीं है कि सर यहाँ पे सिर्फ एक ही रास्ता है Politics और Caste के बीच में। Politics to influence the caste system and caste identities by bringing them into the political arena. पर सर हम देखते हैं कि सर जो Politics है ना वो भी Caste को इन्फ्लुएंस करती है। अभी हमने पहले वाले वीडियो के अंदर देखा था, हमने देखा था सर Caste And Politics, अब हम देख रहे हैं Politics in Caste. तो बेसिकली ये बताना ये चाह रहा है कि सर कि जो Politics है ना वो भी Caste को क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है, Caste आइडेंटिटीज को क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है। Thus it is not politics that gets caste ridden, it is the caste that gets politicized. तो हम ये समझ सकते हैं कि सर Politics में Caste नहीं है सर, Caste में Politics आ रही है धीरे धीरे, कि जो Caste है वही धीरे धीरे पॉलिटिसाइज होती जा रही है। This takes several forms. ऐसे में सर जो Caste है वो सेवरल फॉर्म्स ले रही है। Each caste group tries to become bigger by incorporating within it neighbouring caste और sub caste which were earlier excluded from it. तो सर अब क्या कर रही है ना Caste अपनी सर जो छोटी Caste है, जो अपने से सब Caste है ना, जो अपनी नियर बाई नेबरिंग जो Caste है उनको अपने अंदर इंक्लूड करती जा रही है, ताकि सर वो अपने जो ग्रुप है उसको क्या बना सके, वो लार्ज बना सके, बिगर बना सके। ऐसे में various caste groups are required to enter into a coalition. तो ऐसे में सर कई सारे Caste ग्रुप्स को जरूरी होता है कि वो एक कोलिशन में आए और इसी के साथ साथ विद अदर Caste, ताकि वो अदर Caste के साथ, अदर कम्युनिटीज के साथ क्या है कोलिशन में आए और कोलिशन में आके सर वो एक बिगर Caste बना सके। ऐसे में new kinds of caste groups have come in the political arena like the backward and forward caste groups. तो ऐसे में सर कई सारी नई Caste है ना हमारे पॉलिटिकल अरीना में आती जा रही है, जैसे कि सर बैकवर्ड हुआ, फॉरवर्ड Caste ग्रुप्स हुआ। फिर हम देखते हैं thus caste plays different kinds of roles in politics. तो ऐसा देखा गया है कि सर जो Caste होती है वो कई सारे रोल्स को प्ले करती है Politics में। फिर हम देखते हैं in some situation expression of caste differences in politics gives many disadvantaged communities the space to demand their share of power. तो ऐसे में देखा गया है कि कई सारी ऐसी सिचुएशन है जब हम बात करते हैं एक्सप्रेशन ऑफ Caste डिफरेंसेस की, तो ये देखा गया है कि सर जो अब Politics है ना वो धीरे धीरे सर जो है ना कम्युनिटीज को, जिन कम्युनिटीज को डिसएडवांटेज है ना उनको धीरे धीरे स्पेस दे रही है ताकि वो अपने शेयर ऑफ पावर को डिमांड कर सके। In this sense caste politics has helped people from Dalit and OBC caste to gain better access to decision making. तो ऐसे में ही सर जो Caste Politics है ना उसने लोगों को हेल्प किया है, दलित को हेल्प किया है, ओबीसी Caste को हेल्प किया है, ताकि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेस मिल सके डिसीजन मेकिंग का। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर जो Caste में Politics है ना या फिर पॉलिटिसाइजेशन है जो Caste का, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि सर कई सारी ऐसी Caste है जिसको इसकी ज़रूरत है ताकि वो अपने डिसीजन मेकिंग के अंदर, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के अंदर अपना एक अच्छा रिप्रेजेंटेशन बता सके। Several political and non political organisation have been demanding an Agitating for an end to discrimination against particular caste for more dignity and more access to land, resources and opportunities. तो ऐसी कई सारी पॉलिटिकल और नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जो डिमांड करती है, एगिटेशन करती है कि सर जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको हटाया जाए, सर जो Caste डिस्क्रिमिनेशन है उसको हटाया जाए, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा डिग्निटी दी जाए, उनको उनकी गरिमा दी जाए, उनको बहुत ज़्यादा एक्सेस दिया जाए, साथ ही साथ उनको एक लैंड और अलग अपॉर्चुनिटीज़ भी उनको मिले। फिर हम ये देखते हैं at the same time exclusive attention to caste can produce negative results as well. पर सर ऐसा भी देखा गया है कि सर हम किसी Caste को एक्सक्लूसिव अटेंशन देते हैं तो वो भी कई बार नेगेटिवली रिजल्ट कर सकता है। As in the case of religion, politics based on caste identity alone is not very healthy in a democracy. तो सर हम समझ सकते हैं कि जो Caste बेस्ड जो Politics है ना वो ज़्यादा हेल्दी नहीं होती डेमोक्रेसी के लिए। इसी के साथ साथ it can divert attention from other pressing issues like poverty, development and corruption. तो ऐसे में सर जब हम कास्टिज्म की बात करते हैं, जब एक पर्टिकुलर Caste को हम टारगेट करने लग जाते हैं, जब किसी कम्युनिटी को टारगेट करने लग जाते हैं, तो हम बेसिकली हम हमारे जो रियल इशू है, एक्चुअल इशूज है, जैसे कि पावर्टी है, डेवलपमेंट है, करप्शन है, उनको भूल जाते हैं। In some cases caste division leads to tension, conflict and even violence. तो सर ऐसे कई सारे केसेस हमारे सामने आते हैं जहाँ पे हम देखते हैं कि सर Caste डिवीजन के कारण कई सारी सोसाइटी में टेंशन आ जाती है, कन्फ्लिक्ट आ जाती है और कई बार उसमें वायलेंस भी देखे जाते हैं। अब हम एक बार इसका रिकैप देख लेते हैं कि आज हमने क्या क्या देखा है। तो हमने शुरुआत में ही देखा था कि सर अभी तक हमने ये देखा कि सर Caste And Politics क्या है। अब हमने देखा सर Caste में Politics क्या है, सर Caste को कैसे Politics की जरूरत है। फिर हम ये देखा कि सर Caste और Politics के बीच में एक रिलेशन है, वन वे रिलेशन नहीं है सर, टू वे रिलेशन है। सर जितना रिलेशन Caste का Politics है उतना ही रिलेशन Politics का Caste है। फिर हम देखते हैं कि सर जो Politics होती है वो इन्फ्लुएंस करती है Caste सिस्टम को, Caste आइडेंटिटीज को, और इसी के साथ साथ उन्हें कास्टिज्म को कहाँ लेकर आती है, वो पॉलिटिकल एरिना में लेकर आती है और उनको एक आइडेंटिटी वो देती है। फिर हम देखते हैं कि सर जो Politics है वो इन्फ्लुएंस करती है Caste आइडेंटिटीज को, Caste सिस्टम को। कैसे सर? क्योंकि वो कास्टिज्म को कहाँ लेके आती है, पॉलिटिकल एरिना में लेके आती है। पर ऐसा जरूरी नहीं है कि सर Politics में Caste आती जा रही है, सर ऐसा भी देखा जाता है Caste जो है वो खुद क्या हो रही है, पॉलिटिसाइज होती जा रही है। फिर हम ये देखते हैं कि sir Thus, it is not politics that gets caste ridden, it is the caste that gets politicized. तो ऐसे में सर देखा जाता है कि सर ओवरऑल जो Politics है ना, Politics में Caste नहीं आ रही। कई बार ऐसा भी होता है कि Caste जो है वो खुद पॉलिटिसाइज होती जा रही है। अब इसके कुछ सेवरल फॉर्म्स होते हैं, जैसा कि सर देखा गया है कि अब जो Caste है ना वो धीरे धीरे अपने अंदर कई सारी जो Caste है उनको सब जो Caste है अपनी नेबरिंग Caste है उसको मिलाती जा रही है ताकि वो एक बिगर Caste को बनाया जा सके। फिर हम देखते हैं वेरियस Caste ग्रुप्स जो होते हैं उनको रिक्वायरमेंट होती है कोलिशन की, ताकि सर वो अदर Caste के साथ मिलके एक है ना एक कोल्यूशन बना सके, एक डायलॉग कर सके, एक नेगोशिएशन कर सके। फिर ऐसे में ही हमारे सामने आते हैं कई सारे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन और कई सारे पॉलिटिकल और Caste ग्रुप, जैसे कि हम समझते हैं बैकवर्ड से और साथ साथ हम समझते हैं फॉरवर्ड Caste ग्रुप से। फिर हम बात करते हैं thus caste plays different kinds of roles in politics. तो हम समझ सकते हैं कि सर जो Caste होती है वो डिफरेंट काइंड्स ऑफ रोल्स को प्ले करती है Politics में।
तो ऐसे में सर हम समझ सकते हैं कि कई सारी ऐसी सिचुएशन होती है, कई सारे ऐसे एक्सप्रेशन होते हैं जहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि सर जो Caste एक्सप्रेशन है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सर इससे उनको कई सारे एडवांटेजेस मिलते हैं और जो डिसएडवांटेज कम्युनिटीज़ है उन्हें एक स्पेस मिलता है ताकि वो अपने डिमांड्स को बता सके। सर जो Caste Politics है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सर दलित और ओबीसी Caste को रिप्रेजेंटेशन जब मिलता है तब वो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में आ पाते हैं और सर ओवरऑल अपनी Caste को क्या कर पाते हैं, रिप्रेजेंट कर पाते हैं। फिर हम देखते हैं कि several political and non political organisation, ऐसे कई सारे पॉलिटिकल और नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन भी है जो डिमांड करते हैं, एगिटेशन करते हैं कि सर जो डिस्क्रिमिनेशन हमारे सोसाइटी में है, इस डिस्क्रिमिनेशन को हटा दिया जाए। फिर हम देखते हैं कि सर जरूरी नहीं है कि सर हर Caste को एक्सक्लूसिव अटेंशन दिया जाए, क्योंकि सर एक्सक्लूसिव अटेंशन देना भी कई बार नेगेटिव हो जाता है। ऐसा देखा जाता है कि सर अगर किसी भी Politics के अंदर gender, Religion और जो Caste जो है, अगर वो तीनों के तीनों फैक्टर्स आ जाते हैं तो वो हमारी डेमोक्रेसी के लिए हेल्दी नहीं होते। ऐसे में हम हमारे जो रियल इश्यूज हैं हम उससे भटक जाते हैं। जैसे कि हमारे रियल इशू कौन से सर, पावर्टी है, डेवलपमेंट है, करप्शन है, हम उन मुद्दों से कास्टिज्म साथ साथ Gender और साथ ही साथ Religion के कारण उन मुद्दों से हम हट जाते हैं। In some case caste division leads to tension, conflict and even violence. और इसी के कारण कई बार देखा गया है कि Caste डिवीजन के कारण हम देखते हैं कई सारी सोसाइटी में टेंशन हो जाती है, कन्फ्लिक्ट हो जाते हैं और कई बार वायलेंस भी हमें सोसाइटी में देखने को मिलते हैं। तो बच्चों आज के इस टॉपिक में इतना ही। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे Scoreshala के यूट्यूब चैनल को। Thank you.